हेलो कैडेट्स, कैसे हो? Welcome to DCS doubt clearing series. यहाँ पर मैं आप लोगों के डाउट के सॉल्यूशन बना करके, वीडियो बना करके आपको यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। तो आप भी अपना डाउट भेजना चाहते हैं तो आप ऐप डाउनलोड करके मुझे वहां पर अपने डाउट भेज सकते हैं। तो ये डाउट अपन पढ़ते हैं। The length and breadth of a rectangle is increased by 10 and 8% respectively, find increase in area. Length भी बढ़ा दिया 10% और विड्थ बढ़ा, बढ़ा दिया 8%। आपको बोला एरिया कितना परसेंट बढ़ेगा। चलो ये थोड़ा सा you know लेंथी आप बोल सकते हो, लेंथी इन द सेंस की थोड़ा कैलकुलेशन बोल सकते हो, बाकी है कुछ भी नहीं, बहुत आसान है। देखो तो अपन क्या बोल रहे हैं, मान लो कि जो ओरिजिनल लेंथ है वो है एल और विड्थ कितना है बी, ब्रेथ है। अब आपने लेंथ को 10% बढ़ा दिया, 10% बढ़ा दिया मतलब 10 एल बाई 100 और ऐड कर दिया, 10% बढ़ा दिया, एल का 10% कितना होगा 10 बाई 100, तो एल को इतना बढ़ा दिया, विड्थ को कितना बढ़ा दिया 8%, मतलब भैया वो पहले बी था तो अब कर दिया B plus B into eight by hundred. तो जो नई लेंथ है वो कितनी आ जाएगी, देखो एलसीएम 100 ले लोगे अगर आप तो यहाँ पर ऊपर में 100 आ जाएगा, तो 110 एल बाई 100 ये आ गई। अगर आप इसको बोलोगे तो 1.1 एल, और विड्थ देखोगे तो विड्थ कितनी हो जाएगी, 100 पहले थी एलसीएम 100, 100 प्लस 8, 108 बाई 100 बी, जिसको अगर आप देखोगे तो 1.08 बी। क्लियर? तो देखो अपन ने किया क्या, पहले लेंथ कितनी थी एल, उसको 10% बढ़ा दी तो एल थी तो 10% मतलब 0.1 बढ़ा दी एक की, तो 1.1 एल हो गई। विड्थ बी थी उसको 8% बढ़ा दी मतलब 0.08, 1.08 बी हो गई। तो पहले का एरिया कितना था, original area, original area, original area को ए बोल, ए बोल देते हैं मान लो, चलो ठीक है। तो ओरिजिनल एरिया कितना था एल इंटू बी, और फाइनल एरिया कितना है, फाइनल एरिया हो जाएगा फाइनल जो लेंथ है और फाइनल जो विड्थ है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, मतलब 1.1 इंटू 1.08 इंटू एल बी, 1.1 इंटू 1.08 एल बी। तो कितना परसेंट इंक्रीज हुआ निकालना है, ये फाइनल एरिया ये इनिशियल एरिया, तो कितना परसेंट बढ़ा उसके लिए अपन एक काम करते हैं, पहले इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, 1.1 इंटू 1.08, देखो कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा 1.188, ये दोनों मल्टीप्लाई करने के बाद कितना आ जाएगा 1.188। तो फाइनल एरिया जो है ए डैश बोल देता हूं, तो फाइनल एरिया है 1.188 एलबी और इनिशियल कितना है एलबी। तो कितना बढ़ा वो कैसे निकालोगे, final minus initial upon initial, percentage कैसे निकालते हैं, जितना बढ़ा अपॉन जितना था इंटू 100, ऐसे ही निकालना है ना परसेंटेज इंक्रीज इन एरिया। तो कितना बढ़ा 1.188 minus 1 LB, this minus this upon original LB into 100। LB ने एलबी को बेरहमी से मार डाला, 1.188 माइनस 1 करोगे तो खाली कितना आ जाएगा 0.188, 0.11, 0.188 इंटू 100 करोगे तो कितना आ जाएगा 0.188 इंटू 100, जब आप ये करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 18.8। 18.8 देखो 18 तो ऑप्शन हो नहीं सकता, 18.5 है ये, ये भी नहीं हो सकता, 18 एंड हाफ 18.5 है, 4 बाई 5, 4 बाई 5 कितना होता है 0.8, हाँ तो 18.8, B is the correct. तो ये थोड़ा लेंदी था कैलकुलेशन, अपन ने थोड़ा कैलकुलेटर से कर लिया, आपको कैलकुलेटर यूज नहीं करना, इसलिए आपके लिए बता रहा हूं कि थोड़ा लेंदी था। अपन ने क्या बोला कि मान लो ओरिजिनल लेंथ था एल और ओरिजिनल विड्थ था बी, तो लेंथ 10% बढ़ गया मतलब 1.1 एल हो गया, विड्थ 8% बढ़ गया मतलब 1.08 बी हो गया। तो पहले का एरिया एल बी और फाइनल का एरिया 1.188 एल बी। तो कितना बढ़ा, इतना फाइनल था इतना इनिशियल, तो बढ़ा कितना, this minus this upon original. तो एल बी एल बी कट गया, इंटू 100 किए तो आंसर आ गया 18.8। क्वेश्चन आसान था, थोड़ा सा कैलकुलेशन लेंदी था, ये मैं मानता हूं, ठीक है। चलो तो चमक गया सबको, चलो मेरे को कमेंट में बताना चमक गया क्या। कैलकुलेशन बड़ा था लेकिन बहुत आसान था, पहले का एरिया निकाला बाद का एरिया निकाला, कितना बढ़ा वो कैसे निकाला, final area minus initial area upon जो ओरिजिनल एरिया था उससे डिवाइड करके इंटू 100 कर दिया। परसेंटेज चैप्टर याद है ना, परसेंटेज चैप्टर का ये आपका क्वेश्चन था। मैंने और shresth sir ने मिलकर के AISSEE के लिए फुल प्रूफ कोर्स बनाया है, जिसमें इंग्लिश, जीके, जीएस, आईक्यू और मैथमेटिक्स के सारे Video Lectures, class notes, short notes और आपके एक्सरसाइज की पीडीएफ्स वगैरह सब कुछ दी हुई है। अगर आप ये चेकआउट करना चाहते हैं तो ऐप को अभी डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आपको पसंद आए तो आप रजिस्टर भी कर सकते हैं। चलो तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।